चहुत्तर आंदोलन के 45-वे बर्स गांट पर जेपी सेनानी संगर समीती के बैनर तेले सेनानियों द्वारा जेपी कोलंबर चुक्सिकारपुर में वूट पॉलिस का कारेक्णम आजुजित किया गया जिसमें दर्जनों सेनानियों ने पॉलिस और ब्रस को लेकर शमुहिक रूप से आने जाने वालो नागरिकों को जूता चपल में पॉलिस कर अपना ब्रोज जदाया समीती के अध्यक्ष अब्देश कुमार सिन्हा ने बदाया कि बिहार सरकार द्वारा पेंसन लागु किया गया है लेकिन इसका लाग पिदायक मंत्री तथा बिसिष्ट लोग को ही मिल रहा है रगुनात परसाद, मोहन आजाद, अनिल कुमार, लल्लू परसाद इत्यादियों ने सामीर होकर सरकार का विरोधिक किया कुमार होमस आएं और LCD TV, प्रिज, AC, वाशिंग मशीन, अलमीरा, वेड, सोफा और डाइनिंग टेबल जैसे धेर सारे प्रोड़क्ट्स आपको मिलेंगे सिर्ट कुमार होमस, गुरु गोविन सिंग पत, चौक, पटना सिटी प्रकाश जी के चित्र के नीचे बैठ करके बुट पॉलिस करने के लिए मजबूर है इसलिए इस सरकार को हम लोग कितावनी दे रहा है कि आपने तो पेंशन लागू कर दिया, लेकिन पेंशन सही मायने में जो जरूरत मंद लोग हैं उनको नहीं मिल रहा इसके कारण गई जेपी सेनानी का मिर्तु हो गया इसमें लालबाव मेहता, लच्मन, केशरी, आपका घंस्याम, लाल, जमुआर, सारे बहुत सारे लोग हैं जिनका के अर्था भाव का कारण बिमारी से इलाज नहीं कारण उनके मिल रहा हैं लेकिन जो चोहत्यर आंदोलन के बास्तविक सिपाई हैं उसको आद्वी सेनान नहीं मिल रहा है इसलिए इस सरकार को, बिहार सरकार को सरम आनी चाहिए कि जेपी सिनानी आज इस असर पर भूट पॉलिस कर रही है और अपना आर्थिक तंगी का इजहार कर रही है पतनी हुए और मैं दोर्ते दोर्ते ठक चुकी है, सरकार को सर्म आनी चाहिए कि हम लोग अदम बोड़ पर आ चुके हैं, अच्छे अच्छे जो पोस्ट पे बैठे हूं, वो और फेंसन उठा रहे हैं, और बताइए हम लोग ऐसे आदमी अब जमानी में कुछ काम का अब बच्चे को तो किसी तरह पालन को सरे, आप हम लोग क्या करें इस उमर में, सर्मानी चाहिए सरकार को, हम लोग ऐसे कम से कम पेंसन तो दे दे, कम से कम आप उपा का सहारा